जब भी घर की कंस्ट्रक्शन करवाओ, ये चीज़ सही से कर लेना। जो दरवाज़ों का साइज़ होता है या हमारी खिड़कियों का साइज़ अगर सही से नहीं रखोगे, फालतू खर्चा भी होगा और वो सही भी नहीं दिखेगा। तो आज की वीडियो देख लो, आपको मैं हर चीज़ का बता दूंगा कि कहाँ कितने साइज़ का आपको दरवाज़ा देना है या कितने साइज़ की window देनी है, अच्छा कौन सा लगेगा, पैसे वेस्ट ना हो आपके। सबसे पहले चीज़ होती है हमारा जो मेन door होता है, उसी पे हमारा घर दिखना है। अगर आप साइज रखते हो चार फुट बाय आठ फुट का, मतलब चार फुट चौड़ा, आठ फुट उसकी हाइट या नौ फुट, ये बेस्ट साइज होता है रूम एंट्रेंस के लिए। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर करूं, जितने बड़े साइज का window या जितने बड़े साइज का door लगाओगे उतना ज़्यादा खर्चा होने वाला होता है। तो अगर आपको पैसे बचाने हैं तो साइज छोटे रख सकते हो, लेकिन अगर आपको घर प्रीमियम दिखाना है, लग्जरियस दिखाना है, सुंदर दिखाना है, तो मेन door जो रहेगा वो काफ़ी बड़ा रखो आप। चार फुट बाय आठ फुट या नौ फुट का आपको रखना ही रखना है। और साथ ही साथ अगर बड़ा door रखोगे, सामान अंदर बाहर लेने में कोई दिक्कत नहीं आती। नहीं तो जो स्टैंडर्ड साइज रहता है साढ़े तीन बाय सात फुट का हमारा दरवाज़ा होता है। और मोस्टली लोग करते क्या है, जो मेन door रहता है उसके ऊपर ये वेंटिलेशन का ये दे देते हैं, ठीक है। तो ये वेंटिलेशन बहुत पुराने ज़माने की चीज़ है, ये कभी ऐसा मत करना कि मेन door में ये ऊपर वेंटिलेशन देना है, नीचे door देना है। इससे बेटर क्या है, चार फुट या पाँच फुट उसकी चौड़ाई रखो, बहुत बड़ा दरवाज़ा रखो और हाइट उसकी आठ फुट या नौ फुट रखो। एक तो प्रीमियम दिखेगा, खर्चा होगा क्योंकि ये जो दरवाज़ा बनने वाला है वो चालीस पचास हज़ार रुपये का बनेगा अगर लकड़ी से बनवाओगे। नॉर्मल अगर लेके आते हो तो आपको पंद्रह से बीस हज़ार रुपया ये मेन door चार बाय नौ का दरवाज़ा बनाने में खर्चा आ जाता है। अभी ऑप्शन क्या है हमारे पास, कौन कौन सा मेन door हम लगा सकते हैं। सबसे पहला ऑप्शन होता है पैनल door, जो चलता आ रहा है सालों से, लकड़ी पे कर्विंग की हुई होती है, बहुत अच्छे डिजाइन बने होते हैं। एक ये ऑप्शन है पैनल door का। दूसरा ऑप्शन है हमारा एमएस door या स्टील door, ठीक है, एक ये ऑप्शन है। अगला ऑप्शन है हमारे पास फ्लश door का, जो ये मोस्टली तीन door टाइप के door हम मेन में लगाते हैं। हम बात करते हैं सबसे पहले जो पैनल door रहते हैं। पैनल door क्या हो गया, सॉलिड वुड से door बने रहेंगे जिसपे आप जैसा भी डिजाइन बनाओगे बहुत प्रीमियम लगता है। लेकिन इसका एक ड्रॉबैक है, एक तो कॉस्टली बहुत ज़्यादा है, दूसरा इस पे पीयू पेंट करवाओगे वो भी कॉस्टली हो जाता है, और इसके जो डिज़ाइन रहते हैं वहाँ डस्ट वगैरह लगती रहती है। तो इसके साथ आप जा सकते हो, बहुत अच्छा है, सालों से चला आ रहा है, और इसमें आप जैसा भी डिज़ाइन बनाओगे प्रीमियम लुक आपके घर को देगा, बस साइज थोड़ा बड़ा रखना। अगला ऑप्शन मेन door का हमारे पास हो जाता है एमएस या स्टील door. इस समय सबसे ज़्यादा यही चल रहे हैं। इनके आप लुक देखो, बहुत अच्छी लुक मिलती है। काफ़ी कंपनीज हैं जो इनको बनाती हैं, टाटा प्रवेश हो गया, या ये सामने जो कंपनी आप देख रहे हो, या ये कंपनी, या ये कंपनी, हर एक कंपनी अपने टाइप के एम एस स्टील डोर बना रही हैं, आप इनको लगाओ, बहुत प्रीमियम लुक मिलती है, लकड़ी की तरह लुक मिलती है, सिक्योरिटी भी अच्छी रहती है, इनकी लाइफ भी बहुत ज़्यादा है ना, ये इतनी जल्दी आपके टर्माइट से ख़राब होंगे। बस पानी का थोड़ा रहता है, लेकिन अच्छे से अगर पॉलिश पेंट इन पे किया हुआ है तो पानी से भी इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती। बस इनका ड्रॉबैक एक है कि ये थोड़े कॉस्टली होते हैं, आपको ट्वेंटी थाउजेंड से ही आगे अच्छे डोर मिलेंगे। अगर आप चाहते हो कि चार बाई आठ का या बड़ा साइज का डोर लगाने जा, जा रहे हो तो पचास साठ लाख रुपए तक आपका इन डोर्स में चला जाता है, क्योंकि थोड़े कॉस्टली ही होते हैं, लेकिन उतनी ही ज़्यादा प्रीमियम लुक आपके मेन डोर को ये दे देते हैं। फिर अगला ऑप्शन हमारे पास हो जाता है फ्लश डोर का। फ्लश डोर इस समय बहुत ट्रेंडिंग है, सब लोग वही लगा रहे हैं क्योंकि ये देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। प्लेन सी फिनिश होती है इनकी, इसमें पैटर्न आपको हजारों पैटर्न मिल जाते हैं। और सबसे अच्छी बात इनकी ये है, ये काफ़ी सस्ते मिलते हैं मार्केट में। आपको पाँच से छः हज़ार रुपये में एक अच्छा फ्लश डोर शुरू हो जाता है। फिर आगे आगे जैसे उसका साइज बढ़ता है, जैसे इसकी मोटाई बढ़ती है, वैसे वैसे उसका प्राइस बढ़ते जाता है। और company Century Ply, Green Ply, Duro, हर एक कंपनी इसको बना रही है जो प्लाईवुड प्लाईबोर्ड बनाती है, वो फ्लश डोर आपको बना के देती है। लेकिन इसमें एक चीज होती है, तीन टाइप के फ्लश डोर आपको देखने को मिलेंगे, हॉलो, सेलुलर और सॉलिड। इनमें क्या है, हॉलो और सेलुलर आपको अपने घर में नहीं लगाना है, अंदर के एरिया में लगा सकते हो क्योंकि उसमें इतना सिक्योरिटी का इशू नहीं होता है। लेकिन बाहर में जब आपको फ्लश डोर लगाना है, उसमें आपको सॉलिड फ्लश डोर लगाना है। सॉलिड फ्लश डोर क्या हो गया, अंदर से अच्छी लकड़ी पैक किया होगा, पूरा अच्छे से वो होगा। और इसमें जब आप साइज जाते हो साढ़े चार बाई आठ का, तो आपको पंद्रह से सोलह हजार रुपए में वो अच्छा साइज का डोर आपको फ्लश डोर देखने को मिल जाएगा। एक और ऑप्शन आपके लिए हो जाता है कि आप अपने घर में प्लाई बोर्ड लाओ और लेमिनेट या माइका जिसे बोला जाता है उससे वो डोर बनाओ, फ्लश डोर की तरह वो रेडी होगा। लेकिन उसमें क्या है, आप प्रोफाइल यूज करो, टी पट्टी भी जिसे बोला जाता है, एल्युमिनियम में, गोल्डन में ये काफ़ी प्रोफाइल आ जाती है, वो ये भी बहुत अच्छा लुक देती है आपके घर को। इसमें क्या है, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो, आपको जैसे भी टी प्रोफाइल लगवानी है आप उस हिसाब से टी प्रोफाइल लगाओ और आपका घर बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि इसमें माइका का कलर भी चूज कर सकते हो, टी प्रोफाइल का कलर भी और अंदर का बोर्ड भी। उससे होता क्या है, हमारी क्वालिटी जो होती है डोर की वो बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है, क्योंकि बोर्ड भी आपकी क्वालिटी का है। नहीं तो आप जब फैक्ट्री से लेने जाते हो उसमें दिक्कत आ सकती है कि अंदर में जो माइके के अंदर, लेमिनेट के अंदर जो मटेरियल यूज़ किया है वो आपको आइडिया नहीं होगा। और होता क्या है, जब हम फ्लश डोर बाहर में लगाते हैं, अगर अच्छी क्वालिटी का नहीं होगा तो पानी डायरेक्ट कभी-कभी पड़ता है डोर्स पे, तो वो ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन ये दिक्कत आपको पैनल डोर्स में नहीं मिलेगी। पैनल डोर्स इतनी जल्दी ख़राब नहीं होते जब उन पे अच्छे से पीयू पेंट वगैरह किया होता है।
सड़ने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो सबसे जो मैं बेटर बोलूँगा मेन door के लिए, बजट का इशू नहीं है अगर, तो आप एम एस स्टील door के साथ जा सकते हो और उसमें जो एंटी रस्ट वाले आते हैं वो बहुत अच्छे रहते हैं, उनको लगाइए, एक प्रीमियम लुक भी मिलेगी और ना वो पानी से, ना दीमक से, ना किसी से ख़राब नहीं होंगे। अगर बजट का इशू है तो आप फ्लश door के साथ जा सकते हो। ये हो गया मेन door के बारे में। अंदर चलते हैं, जो अंदर के दरवाजे हैं, आपका बेडरूम हो गया, ड्राइंग रूम हो गया, तो उसका जो आपको door, door रखना है, जो बेडरूम होता है उसका आपको रखना है साढ़े तीन फीट बाय आठ फुट। कितना? साढ़े तीन बाई आठ का रखना है। बहुत अच्छा लगेगा, प्रीमियम भी लगेगा, सामान अंदर बाहर भी हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? जो ड्राइंग रूम का आपको रखना है, एक तो ड्राइंग रूम का आपको ओपन रखोगे तो बहुत सुंदर दिखता है, मतलब आपकी जैसे एंट्री होती है, आपका पहले लॉबी होगी या ड्राइंग रूम होगा, तो जो भी आपका गेस्ट आएगा या कोई भी है वो डायरेक्ट एंटर कहाँ करे, ड्राइंग रूम में या लॉबी में, क्योंकि उसका अगर ओपनिंग बड़ी रखी होगी वहीं जो आपका बाहर से स्ट्रेंजर या गेस्ट आएगा वो वहीं बैठेगा। तो आप कर सकते हो, जहां तो ओपन रख सकते हो, जहां आप उसका साइज रख सकते हो तीन बाय सात फुट का, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे होता है हमारा टॉयलेट और बाथरूम। टॉयलेट और बाथरूम का जितना छोटा ओपनिंग रहेगा बहुत बढ़िया है, ढाई बाय सात फुट का रख लो या आपको ढाई बाय आठ फुट का, तो इतना अगर साइज रखते हो तो अच्छा लगता है। और एक चीज क्लियर कर दूं, अगर डोर्स की हाइट ज़्यादा होती है वो प्रीमियम थोड़े लगते हैं और रूम आपके बड़े भी दिखते हैं और स्पेशियस दिखते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। किचन का जो आपको door रखना है, एक तो आजकल ओपन किचन का बहुत ट्रेंड है, तो ओपन किचन रखोगे वो तो बहुत अच्छा है, वेंटिलेशन भी रहेगी और प्रीमियम भी दिखती है। दूसरा अगर door आपको रखना है तो उसका भी door जितना बड़ा होगा उतना अच्छा है। बस एक दिक्कत आती है कि किचन छोटी होती है, door बड़ा करेंगे तो उसके पीछे की जो एरिया होगा वो वेस्ट जाता है, तो इसलिए आपको door, जो door का किचन का door रखना है वो तीन बाई सात फुट का रखना है, नहीं तो आप ओपन रख सकते हो। ये क्लियर हो गया आपको door का। इसी में आपको क्या करना है, कुछ रूम रिलीजियस रूम जो रहता है हमारा पूजा के लिए जो रूम रहता है उसको ओपन रखना है। ओपन बहुत प्यारा लगता है और अगर साइज हो जाता है उसका साढ़े तीन या चार फुट चौड़ा और हाइट उसकी सात से आठ फीट, तो वो भी बहुत अच्छा लगेगा। उधर कर्टन यूज़ कर सकते हो। ये क्लियर हो गया आपको door का। Door का यही स्टैंडर्ड साइज रहता है तीन बाय सात का या ढाई बाय सात का, और मेन door आप बड़ा रख सकते हो। और मैंने आपको क्लियर कर दिया कि जितने बड़े बड़े door रखोगे, कोई स्टैंडर्ड चीज़ नहीं, आपको जो प्यारा लगता है सुंदर लगता है आप रख सकते हो। और बड़े door इक्वल टू प्रीमियमनेस आपके घर को। अगली जो window आपको रखना है, window का साइज देखो, window का साइज किस पे डिपेंड होता है, रूम के साइज पे। रूम अगर छोटा है तो छोटी window, रूम बड़ा है तो बड़ी window. लेकिन और चीज़ भी आपको ध्यान देनी है, जब भी window देनी है अपने रूम में, एक चीज़ का ध्यान रखना, अपना पहला फर्नीचर डिसाइड कर लेना कि आपका बेड कहाँ आ रहा है, टीवी कहाँ आ रहा है, क्योंकि इंटीरियर डिज़ाइन किया रहेगा कहाँ कहाँ आना है, तो फिर बाद में दिक्कत नहीं आती है। और मोस्टली मैं देखता हूँ सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट लोगों को क्या होता है, window दे देते हैं जहाँ ठेकेदार या कॉन्ट्रैक्टर बोलता है, और फिर उनको बेड, कभी बेड आ जाता है उसके आगे, ना टीवी रखने की जगह होती है, टीवी कहीं साइड पे लगाना पड़ता है, तो ये दिक्कत आती है। पहले डिसाइड कर लो बेड कहाँ है, टीवी कहाँ है, door कहाँ है, फिर window करनी है। देखो जो आपका बेडरूम रहता है उसकी window क्या करना है आपको, बड़ी सी रखनी है, बहुत प्रीमियम लगती है। window रखनी है आपको पाँच फुट तो उसकी हाइट रखो, कितनी, पाँच फुट। नीचे तो हमारी window शुरू कहाँ से होती है, तीन फीट पे, तीन फीट पे हमारा सिल लेवल आ जाता है। तीन फीट से हम ऊपर window शुरू करते हैं मोस्टली, तो तीन फीट से शुरू करनी है, पाँच फीट उसकी कम से कम हाइट रखनी है और लंबाई रखनी है आठ से नौ फीट। कितनी, आठ से नौ फुट। बे फिर से बोल रहा हूँ, ये बाकी डिपेंड होता है आपके रूम साइज पे, लेकिन अगर आपका रूम है बारह बाई पंद्रह का या तेरह बाई पंद्रह का, दस बाई दस से बड़ा जो रूम है उसमें इतनी बड़ी window रखो, बहुत प्रीमियम लगेगी, बहुत अच्छी लगती है। क्योंकि जितनी बड़ी window रहती है, एक तो लाइट बहुत अच्छी अंदर से बाहर आती है और दूसरा वो प्रीमियमनेस देती है, क्योंकि जब उस पर कर्टन लगते हैं ऊपर से नीचे तक तो वो आपके रूम को चार चांद लगा देगी। तो window आपको बड़ी रखनी है अपने बेडरूम में। window और ज़्यादा प्रीमियम तब लगती है जब वो पूरे फ्लोर लेवल से शुरू हो जाती है। जैसे आप सामने देख रहे हो, नीचे से शुरू हुआ window, लेकिन इसमें एक ध्यान रखना पड़ता है, जो ये एरिया है जहाँ ब्रिक है, यहाँ पे प्रॉपर से आपको दोनों तरफ मुलियन देने पड़ते हैं, कॉलम की तरह रहते हैं पिलर, और ऊपर बीम देना पड़ता है, बीच में खिड़की दोगे सही रहेगा, क्रैक्स नहीं आएंगे और फेलियर के चांसेस नहीं रहते। लेकिन ऐसी खिड़की को डिजाइन करके ही देना होता है। अगली जो आपकी ड्राइंग रूम की window होगी वो चार बाई छः की आपको दे देनी है। कितनी, चार बाई छः की, क्योंकि छोटी सी window चाहिए जो आपके सोफे के पीछे रहेगी या सोफे के फ्रंट में रह सकती है। किचन में जो आपको window देनी है, दो किस्म से window दे सकते हैं। एक तो हमारी ऐसे भी हमारी चिमनी आने वाली है, वहाँ वेंटिलेशन वेंटिलेशन लगने वाली है, तो कोई इतनी दिक्कत ज़रूरत तो नहीं होती है किचन की, लेकिन लोग देते हैं। तो आपको क्या करना है, एक किचन रहती है उसको आपको चार फीट उसकी हाइट रखनी है और तीन फीट चौड़ी रखनी है, इतनी ज़रूरत ठीक है। अगर आप अपने घर में चिमनी नहीं दे रहे हो तो फिर आपको window कैसे देनी है, लंबी window देनी है, मतलब उसकी लंबाई होगी कोई पाँच से छः फीट, जहां आपका चूल्हा रखने लगने वाला है उसके आगे रखो वो window चार से पाँच, पाँच से छः फीट, और हाइट भले आप उसकी कितनी रखो, तीन से साढ़े तीन फीट, तो वो बहुत अच्छी दिखती है। मेन हमारा हॉल होता है, लॉबी होती है, उसमें भी आपको बेडरूम की तरह जाना है। आपकी जो window का साइज होगा काफ़ी बड़ा आपको रखना है। ऐसा करो जैसे हमारा सिल होता है तीन फीट पे, ठीक है, तो उसमें आप क्या कर सकते हो, एक या डेढ़ फीट के बाद अपनी window शुरू कर सकते हो और हाइट उसकी रख सकते हो सात फुट, सात से आठ फुट उसकी हाइट रखो और लंबाई आठ से नौ फुट रखो। बहुत प्रीमियम रिच लुक लेगी आपके घर को। बस ये ऐसी window जो जितनी बड़ी window होगी उतने क्रैक्स के चांसेस होते हैं। तो आपको क्या करना है, सिल में आपको कंक्रीट बैंड देना है, टॉप में लिंटल बीम देना है, तो अच्छे से कोई क्रैक आपके घर में नहीं आएगी और window भी सही से आपके घर में लगने वाली है। अगली window जो रहती है वेंटिलेशन देनी होती है हमें, बाथरूम और हमारा टॉयलेट होता है उसमें वेंटिलेशन की बहुत ज़रूरत होती है, नहीं तो अंदर स्मेल रहेगी, मॉइस्चर रहेगा। तो आपको क्या करना है, वहाँ वेंटिलेशन के लिए छोटे से छोटा डेढ़ बाय दो का तो वेंटिलेशन आपको देना ही है। कितना, डेढ़ बाय दो का। बाकी दो बाय दो का भी आप दे सकते हो, दो फुट बाय दो फुट का, या आप कर सकते हो तीन, ढाई फीट बाय डेढ़ फीट, ऐसा साइज आपको रखना है। बाकी डिपेंड किस पे होता है कि आपका रूम का साइज शेप कैसा है, बाथरूम का शेप कैसा है, उस पे हिसाब से हमें देना होता है। बाकी हमेशा आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आपको घर में अगर पैसों का कोई इशू नहीं है आपको इन्वेस्टमेंट का, तो आपको बड़े से बड़ा चीज़ रखना है, बहुत प्रीमियम लगेगा। और अगर पैसों का इशू है तो छोटा, मतलब इस हिसाब से डिसाइड करना जहां आपका फर्नीचर आने वाला है। अगली चीज़ आपको क्या करनी है, जब भी window आपको देनी है, जो उसकी ग्रिल रहती है, ग्रिल इतनी कॉम्प्लिकेटेड मत बनाओ, क्योंकि एक तो लाइट नहीं आती, दूसरा वो अंदर से बाहर कोई देखेगा बहुत वियर्ड सा लगता है। अगर आपके एरिया में सिक्योरिटी का इशू नहीं है तो प्लेन window बहुत प्रीमियम दे लगती हैं और अच्छी भी दिखती हैं आपके घर के लिए। अगर सिक्योरिटी का इशू है तो सिर्फ हॉरिजेंटल जो लाइन वाली ग्रिल आती है एसएस की या आयरन की, वो ग्रिल लगानी है। window जो उसका शीशा रहेगा बिल्कुल प्लेन रखो, बहुत प्रीमियम और रिच आपके घर को लुक देने वाला है। तो मेरे ख्याल में आपको आइडिया लग गया होगा कि अपने घर में रूम window का साइज और door का साइज क्या रखना है। अगर इसके रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कह रही है, तो आप कमेंट करो यार, हम रिप्लाई कर देंगे। बाकी ऐसी वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे, बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो। ऐसी वीडियो सिर्फ Civil Site Visit देता रहेगा आपको। Thank you guys.